आप सुन रहे हैं शिवानी जी का प्रसिद्ध उपन्यास मायापुरी। Aaj Suniye उपन्यास का अंतिम भाग छः। शोभा मंजरी के पास ही सिर झुकाए खड़ी थी। अपमान और अवहेलना से उसका मुंह काला पड़ गया। मंजरी और अविनाश के मुंह बन गए। शोभा वहीं खड़ी थी, सभ्यतावश उसे भी निमंत्रण दिया होता। मंजरी रूखे स्वर में बोली, मैं तो नहीं आ सकूंगी भाभी। शोभा को बड़ी कठिनता से एक दिन की छुट्टी मिली है, फिर परसों वो भी चली जाएगी, न जाने फिर कब मिलेगी। मेरी ओर से पिताजी से क्षमा मांग देना। सतीश हंसकर बोला, अरे वाह, इसमें भी भला कोई तुक है, शोभा को भी ले आना। शोभा के माथे पर पसीना झलक आया। उसे लगा जैसे सतीश उसके लिए भीख सी मांग कर दे रहा है। नहीं नहीं, वो लज्जित स्वर में बोली, मुझे तो कल सुबह ही जाना है मंजी, तुम चली जाना सहबोज में। मंजरी के उत्तर की प्रतीक्षा के बिना ही सविता सतीश की ओर मुड़कर बोली, चलिए वाई एम सी ए की एक मीटिंग में मुझे जाना है, आपको भी तो अपने कोर्ट के ट्रायल के लिए जाना है ना। सतीश के कुछ कहने से पूर्व मंजरी बोली, भाभी आज भैया हमारे साथ होटल में ही खा लेंगे, आप भी चलिए ना। सविता का मुंह क्रोध से लाल हो गया। लहू की घूंट पीकर बोली, इनकी इच्छा, मैं तो नहीं आ सकती, मेरी मीटिंग है, कहा ना मैंने इनसे, इन्हें जाना हो तो ही कैन गो। कहकर वो मुड़ी और सपाक से आगे बढ़ गई। थोड़ी देर तक मंजरी हतबुद्धि सी खड़ी रही। सविता का स्वभाव उससे अजाना नहीं था, इसी से वही सबसे पहले हंसकर बोली, भैया भाभी का टेम्पर विकट हो गया है, पर चलिए भी अब आज हमारे साथ ही खाना खा लीजिए। सतीश ने हाथ की अधजली सिगरेट फेंक दी और बोला, चलो पर जरा जल्दी छुट्टी देना मुझे भाई। अविनाश ने उसके कंधे पर एक थपकी देकर कहा, जब ओखली में सिर दे ही दिया है बंधु तो मूसली का क्या भय, चलो जरा बैंड ही सुना जाए। सीजन की भीड़ छट छट कर बैंड स्टैंड के पास जुट गई। मंदिरों के घंटों की सुरम्य ध्वनि के साथ चाट वालों की गरम गरम छोले सुरीली लय ताल सी दे रही थी। बैंड मास्टर अपने चारों ओर खड़ी भीड़ से उत्साहित होकर बड़े वेग से हाथ की छड़ी हिला हिलाकर कारे कारे बादरा बजा रहा था। काले लहंगे पहने बड़ी बड़ी नथ लटकाए कुछ ग्रामीणाएं खड़ी खड़ी बैंड सुन रही थीं। उनके कानों के हिलते झल्लरदार झुमके, गले में पड़ी लाल लाल प्रवाल मालाएं, हाथ के चमकते चांदी के कड़े देखकर शोभा को सहसा अपने गांव की स्मृति ने विह्वल कर दिया। कितनी भाग्यवती हैं वे। कहीं भी उनके सरल भोले निष्पाप मुखड़े पर चिंता की क्षीण रेखा भी नहीं थी। उनके साथ एक नवयुवक जो संभवतः उन्हें नैनीताल घुमाने लाया था, गले में लाल रेशमी रुमाल बांधे खड़ा था। युवतियों से वो बार बार घर लौट चलने का आग्रह कर रहा था, पर आंखों ही आंखों में हंसती वे नाक की बड़ी बड़ी नथों को हिलाती हटकर अड़ी जा रही थीं। अब के स्वर को तनिक तीखा कर वो युवक बोला, क्या घर नहीं चलोगी? आज तो तुम्हें नैनीताल की माया ने मोह लिया है। चलो घर, इससे भी अच्छी मुरली बजाऊंगा मैं। सुंदरी नवयुवतियां बड़ी अनिच्छा से एक हाथ से लहंगा थामे उसके पीछे पीछे चल दी। चलो ना, भैया को देर हो जाएगी, कहकर मंजरी भी शोभा का हाथ पकड़ उन्हीं के पीछे पीछे चल दी। सतीश और अविनाश साथ साथ हो लिए। गले में रेशमी रुमाल बांधे नवयुवक ने पीछे मुड़कर उन्हें देखा। नवयुवतियों के दल की एक धृष्ट सी सुंदरी युवती ने उस युवक को ठसकाकर पहाड़ी में कहा, अरे चंदनिया देख, तेरे पीछे कैसी बान मतलब सुंदरी आ रही है, कहीं तुझे डस ना ले। साथ ही उसके दल की अन्य सुंदरियां भी जोर से हंस पड़ीं। उनके पीछे आती मंजरी और शोभा भी पहाड़ी हो सकती हैं, वे स्वप्न में भी नहीं सोच सकती थीं। चंदन ने मुड़कर फिर पीछे देखा। पान से उसके दोनों होंठ लाल थे, बालों से तेल चू रहा था, हाथ में मुरली थी। अस्तगामी सूर्य की अरुण रश्मियाँ शोभा के सुंदर आनन पर पड़ रही थीं। कान पर हाथ रखकर चंदन ने एक बार शोभा की ओर फिर मुड़कर देखा और तान छेड़ी। कैसी भली बान, आहा कैसी भली बाना, धनी तेरी तो जवानी धनी तेरी शाना, तो रूप ले डसी हालियूं न्याय गई पराना। कैसा रूप है तेरा, धन्य तेरी ये जवानी, धन्य तेरी ये शान। अरे रूपसी, तेरे रूप ने तो मुझे डस लिया है, मेरे प्राण जा रहे हैं। उसका कंठ स्वर इतना मधुर था और शोभा की ओर मुड़ मुड़ कर उसके सौंदर्य के प्रति अर्पित की गई उसकी सरल श्रद्धांजलि इतने पवित्र ढंग से प्रस्तुत की गई कि अविनाश के मुंह से निकल गया, वाह प्रधान, एक और। शोभा की ओर वो फिर मुड़ा, कान पर हाथ रखकर झूम कर आंखें बंद कर उसने फिर गाया, तो टिकली तो बिंदा ओ छैला टिकली तो बिंदा, तो घुघुटी झन टिपिए सुरजी हो लो मंदा। अरे मेरी छबीली, तू कहीं घूंघट मत उठाना, तेरे रूप से सूर्य की आभा मंद पड़ जाएगी। वाह क्या गला पाया है ठाकुर, खूब गाते हो, अविनाश ने कहा। पान से लाल होंठ प्रसन्नता से खिल उठे। जेब से एक चमकता रुपया निकालकर सतीश ने प्रधान के हाथ में रख दिया। चकित सा वो रुपया देखता रहा। फिर बड़े अदब से उसने पूछा, क्या ले आऊं साहब? अरे पागल, तुम ही रख लो, मिठाई खाना, सतीश ने कहा। प्रसन्न होकर उसने रुपया जेब में रख लिया और फिर तान छेड़ी। रुपया तेरी माया भागी, रुपया तेरी माया, नहीं जाली तो जवानी, नहीं जाले तो काया, रौली दुर्भागी संसारा रुपया की माया। अर्थात रुपया तेरी माया, यौवन काया सब चली जाएगी इस दुर्भागी संसार में, केवल रुपये की माया ही रह जाएगी। वो कभी मुरली बजाता, कभी गाता, आगे आगे चला जा रहा था। पीछे पीछे मंत्रमुग्ध सी नवयुवतियों का दल था। वे बार बार जगमगाते नैनीताल के फ्लैट को मुड़ मुड़ कर देख रही थीं, जैसे उस मायापुरी को छोड़कर उनके पैर अपने गांव की ओर नहीं बढ़ रहे थे। पास ही पगडंडी से वे खुरपाताल की ओर चले गए और शोभा, सतीश, मंजरी और अविनाश होटल मेट्रोपोल की ओर बढ़ गए। अविनाश ने कहा, चलो आज और जो कुछ भी कहो, प्रधान तुम्हें बहुत कॉम्प्लीमेंट्स दे गया है शोभा।
लजा कर शोभा फिर मंजरी के पीछे हो गई, किंतु सतीश की दृष्टि से वो नहीं बच सकी। कोहरे से अधढकी बत्ती के धुंधले प्रकाश में उसका लज्जावनत सुंदर अस्पष्ट मुखमंडल देखकर सतीश ने मंजरी और अविनाश के अस्तित्व को भी भुला दिया। नहीं, शोभा वैसी ही सरल गंभीर है, किंतु अचानक उस दुबली पतली सी लड़की पर किसी ने जादू की सी छड़ी फेर दी है। उसके सलोने मुखमंडल पर स्वास्थ्य की लालिमा थी। हाथ की घड़ी, सोने के कंकड़, रेशमी साड़ी, कुछ भी सतीश की दृष्टि से छुपा न रहा। किंतु उसे संतुष्ट और सुखी देखकर वो मनी मन खींच सा उठा। उसे ना पाकर भी शोभा सुखी है। वो भी जो उसे अपने ऐश्वर्य में प्रायः भुला बैठा है, ये याद नहीं आया। मंजरी अविनाश से बोली, आप जरा जल्दी चार थाल खाना तो ऑर्डर कराइए, मैं तब तक कपड़े बदल कर आती हूँ। शोभा अपने को सतीश के साथ अकेले कमरे में पाकर अपने दुर्बल चित्त पर विश्वास खो बैठी और हड़बड़ा कर उठकर बाहर जाने लगी। शोभा, सतीश ने भर्राए कंठ से कहा। उस स्वर की परिचित मार्मिकता ने शोभा को चौंका दिया। जब वो तीव्र ज्वर में बेहोश पड़ी थी, इसी कंठ स्वर ने उसे पुकारा था, शोभा। बैठ जाओ, सतीश बोला, क्या मेरे साथ क्षण भर बैठना भी तुम्हें इतना अप्रिय हो गया है? वो बैठ गई। सतीश फिर बोला, तुम उस दिन चली नहीं आती तो? अब सोचना भी व्यर्थ है। मैंने तुमसे एक दिन कहा था ना कि तुम मुझसे भी बड़ी कायर हो, यही हमारी ट्रेजेडी रहेगी। वो चुपचाप सुनती रही। हाथ के रुमाल से वो कांपते हाथों से खेल रही थी। बड़े प्रयत्न से अपनी दृष्टि झुकाए ही वो बोली, मैं आपके पर्स से रुपए निकाल लाई थी, वो भी आपसे बिना पूछे। पर वो अधिक कुछ न कह सकी। उसका क्षीण कंठ कांप कर रह गया। अब तक संयम से बंधा कंठ स्वर सुनकर सतीश अपने को नहीं रोक पाया। उठकर उसने शोभा का कांपता हाथ अपने हाथ में ले लिया। क्षमा तो मुझे मांगनी थी शोभा, मैं ही कायर था, उसी का फल तो भोग रहा हूँ। मेरी आंखों में देखो शोभा, तुम क्या सोचती हो कि मैं तुम्हें भूल गया हूँ? शोभा ने बड़े प्रयत्न से अपनी बोझिल पलकें उठाईं। उसकी डबडबाई आंखों में सतीश का उदास पीड़ित मुख तैर गया। एक अजब मोह से उसका हृदय भर आया। दूसरे क्षण उसने अपने को संभाल लिया। तेजी से हाथ छुड़ाकर बाहर निकल आई। सतीश का स्पर्श उसे सर्वदा तीव्र जलधारा में तिनके सा बहा देता था। सदा प्रफुल्लित रहने वाली आनंदी स्वभाव के मुखमंडल पर उदासी की गहरी रेखाएं उभर आई थीं। मंजरी ने कहा था ना कि वो भी अब नियमित रूप से पीने लगा है। मंजरी के कंठ स्वर सुनकर वो चौंकी। अरे शोभा, आओ भाई, खाना लग गया है। ओ फोन न जाने कहाँ चली गई। सतीश का उदास चेहरा देखकर मंजरी ने संदिग्ध दृष्टि से शोभा को देखा। ताजी धुली आंखों का इतिहास उससे छिपा न रहा। बुद्धिमती मंजरी समझ गई कि उसकी और अविनाश की अनुपस्थिति में शोभा और सतीश के बीच कोई ऐसी बात अवश्य हो गई है जिससे दोनों के हृदय का पुराना घाव फिर खुल गया है। कमरे में खाने की सुगंध भर गई थी। फूली फूली पूड़ियाँ सतीश के थाल में डालती मंजरी ने कमरे की उदासी भंग करने का प्रयत्न किया।
भैया, वो बोली, आज राजभवन के खाने के सामने शायद हमारा खाना जच नहीं रहा है, क्यों? आप तो खा ही नहीं रहे हैं। सचमुच सतीश खाने से खेल सा रहा था। लगता है क्लब में राह देखती मेम साहब का भय बहुत सता रहा है। अरे यार, खाना तो खा लो, देर हो गई तो तुम्हें खा थोड़ी जाएगी। अविनाश के स्वर की खींच स्पष्ट थी, पर पिछले वाक्य पर वो स्वयं ही सहम सा गया। सतीश निशब्द खाने लगा। बीच बीच में मंजरी उसको कई बार छेड़ती जा रही थी, पर वो जल्दी जल्दी खाकर उठ गया। देख तो आ मंजरी, कार तो नहीं आ गई? घर घर की आवाज़ तो आ रही है, उसने कहा। कार तो कब की आई खड़ी है भैया? बड़ी पगली है, मुझसे कहा भी नहीं। कहकर सतीश ने जेब से रुमाल निकालकर मुंह पोछा और अविनाश की ओर घूमकर बोला, अच्छा भाई मैं चला, थैंक्स. अविनाश के होंठ व्यंग्य की हंसी से खिंच गए। ये भारत है मित्र, यहाँ बहन के घर खाना खाकर धन्यवाद नहीं दिया जाता। Keep your manners for government house, अर्थात अपनी भद्रता राजभवन तक ही सीमित रखो। शोभा हाथ धोने के बहाने उठकर गई थी, तब से लौटकर नहीं आई। सतीश की आंखें उसे इधर उधर ढूंढ रही थीं। मार्बल भैया जा रहे हैं। धीमे पगों से आकर शोभा उसके पास खड़ी हो गई। सतीश कार में चढ़ गया। अंधकार में खड़ी शोभा की शांत सौम्य मूर्ति की ओर एक बार देखकर उसने कार चला दी। थोड़ी देर तक हिलता झंडा अंधकार में घुल मिल गया। मंजरी बोली, आहा, आज तो लग रहा था हम फिर लखनऊ पहुंच गए हैं। याद है शोभा, हम चारों किस आनंद से ताश खेलते थे? अविनाश हंसकर बोला, बाजी जीतने वाले हम ही दो हुआ करते थे मंजी। शोभा और सतीश हमेशा पीसते ही रहते थे, इसी से अभी भी इन दोनों के पल्ले पीस ही पड़ी है। भाई का प्रसंग उठते ही मंजरी पुनः उदास हो गई। सचमुच सतीश जीवन की बाजी हार गया था। उस रात को शोभा और मंजरी नित्य की भांति बड़ी देर तक बातें नहीं करती रहीं। दोनों की आंखों में नींद नहीं थी। बड़ी रात गए मंजरी को नींद आई। शोभा चुपचाप बिस्तर छोड़कर खिड़की पर खड़ी हो गई। पास के कमरे में किसी का बीमार बच्चा खांसता रो रहा था। उषा का मंद प्रकाश छिटक गया। खुरपा ताल की सड़क पर कंधे में डंडे पर दूध की बाल्टियां लटकाए दूध वालों के कलरव से पगडंडी मुखर हो उठी। शोभा हाथ मुंह धोकर बाहर निकल आई। हठात उसका चित्त होटल से बाहर भाग जाने को व्याकुल हो उठा। मंजरी, अविनाश और सतीश से मिलकर इतने दिनों से स्थिर चित्त फिर अशांत हो उठा था। उसे अब अविलंब रानी जी के पास जाना चाहिए। हेलो अर्ली बर्ड, अर्थात अरे भोर की चिड़िया, मंजरी ने उसे पुकारा। शोभा भीतर आई। अविनाश ट्रे में चाय बना रहा था। मंजरी, मुझे चाय पीकर आज फिर तुम्हारी भाभी जी का ब्लड प्रेशर लेने जाना है।
सुबह ही सुबह और कोई अच्छी बात नहीं है कहने को, चिढ़कर मंजरी ने कहा। शोभा बोली, मंजी मुझे भी अब जाना ही होगा, रानी जी का फिर फ़ोन आया था। मंजरी का मुंह लटक गया। तुम चली जाओगी, ये भी चले जाएंगे और मैं? मेरी बहुत सी कमीज़ों के बटन टूट गए हैं, मोजे फट गए हैं, और भी कई काम बता सकता हूँ। जूतियों में फफूंद लग गई है, उन्हें धूप में रखना। अविनाश ने कहा। चुप रहिए, गरज कर मंजरी बोली, बेमौसम का मजाक करते हैं। उसकी आंखें भर आईं। शोभा भी उसे छोड़कर जा रही है। इसी पर उसका मान अभिमान सब था। रूठ कर वो खिड़की से बाहर देखने लगी। शोभा उसके साथ पूना जाने के प्रस्ताव से सहमत नहीं हुई थी और फिर लौट कर जा रही है। शोभा उठकर उसके पास चली गई और बड़े स्नेह से उसका हाथ पकड़कर बोली, मंजरी मुझसे नाराज़ हो गई हो ना? पर तुम्हें कैसे बताऊं मंजी, तुम्हारे साथ मेरा जाना कितना असंभव है। मंजरी ने आंसू पोंछ लिए और बोली, मैं तुम्हें बांध कर थोड़ी ले जा सकती हूँ, पर तुम्हारा उस घर में रहना मुझे अब क्या कहूँ, कपा दे रहा है शोभा। इससे अच्छा तो तुम गांव के प्रधान दादी के पास चली जाओ, साहस तो तुम्हारा कम नहीं है जो शेर की मान में रहने जा रही हो। शोभा ने हंसकर कहा, वो सब तेरी कल्पना है मंजी। अच्छा अब मुझे देर हो रही है, आह चलती हूँ। फ्लैट तो मैं प्रायः आती ही रहूँगी, जब भी आऊँगी तुमसे बिना मिले नहीं जाऊँगी। कृपा होगी आपकी, रूठे स्वर में मंजरी ने कहा। शोभा जब ईस्टलिन पहुंची तो शिवकली बेंच पर बैठी गन्ना खा रही थी। उसे देखते ही हाथ का गन्ना फेंक वो बच्ची सी उछलती भागी। गुड गुड, दीदी आ गया, बहनी का संग रहकर खूब खिल गया, वाह। प्रशंसा की दृष्टि से वो उसे सिर से पैर तक देखने लगी। हंसकर शोभा बोली, रानी जी कहाँ है शिवी? चलो दीदी अंदर गोल कमरा में सरकार चिट्ठी लिख रहा है। कुछ दिन से छूटा रहने पर ईस्टलिन आज उसे अत्यंत प्रिय लगा। गोल कमरे की परिचित सुगंध से उसका हृदय प्रफुल्लित हो उठा। चश्मा पहने रानी जी कुछ पढ़ रही थीं। उसे देखते उनकी आंखों में प्रसन्नता की लहर सी दौड़ गई। आ गया मिस जोशी, बहुत अच्छा। शिवी कॉफ़ी ला जल्दी। शोभा का हाथ पकड़कर उन्होंने स्नेह से खींचकर अपने पास बिठा लिया और उसका चिबुक स्पर्श कर अपने होठों से लगाकर बोली, बहन का साथ रहकर बहुत फ्रेश लगता है मिस जोशी। मेरा भी एक बहनी थी, कहकर एक लंबी सांस खींचकर वे सहसा चिंतन में डूब सी गईं। अपनी स्नेहमयी सहोदरा की स्मृति से उनकी आंखें चश्मे के नीचे ताल सी डबडबा उठीं। शोभा ने शिवी से दूसरे दिन उनकी बहन का करुण इतिहास सुना था। उनकी सुंदरी बाल विधवा तरुणी बहन ससुराल गृह के अत्याचारों से पीड़ित होकर उनकी आश्रयता बनने आई। तब उसे क्या ज्ञात था कि वो कुएं से निकलकर खंदक में गिरने जा रही है। राजा साहब की गिद्ध दृष्टि ने उसे जकड़ लिया। वो विशाल महल में इधर उधर छिपती रही। अंत में एक दिन अचार के तेल में अफीम मिलाकर चाट गई। बहन की ही गोद में उसने प्राण त्यागे। उसकी सुंदर काया विष की ज्वाला से नीली पड़ गई थी। बड़े कष्ट से मरते समय वो इतना कह पाई, दीदी मैं पवित्र हूँ, किसी ने मेरा स्पर्श नहीं किया, पर भय था। सब कुछ समझकर बहन ने उसका माथा चूम लिया था।
मिस जोशी, आज मुझे संध्या को कीर्तन में जाना है, तुम मेरे साथ मत चलना, थक गई हो, पर मेरे आने तक मेरा बड़ा अलमारी का किताब क्रॉकरी जरा देख कर लगा देना। जी। विनम्र स्वर में कहकर तंद्रा में खोई सी शोभा उठ खड़ी हुई। ईस्टलिन में लौट जाने पर वो जो क्षण भर को नवीन उत्साह से पुलकित हो उठी थी, वो जैसे उसे पुनः अकेली उदास छोड़ गया। रानी जी की अलमारी खोलकर पुस्तकों की धूल झाड़ कर रखने लगी। कई पूजन की पुस्तकें सुगंधित रेशमी वस्त्रों में लिपटी थीं, पर लगता था कई वर्षों से उन्हें मनुष्य के हाथों ने स्पर्श भी नहीं किया। रानी जी शिवी को लेकर कीर्तन में चली गईं। ईस्टलिन की विशाल कोठी अंधकार में डूबी किसी बहुत बड़े चमगादड़ सी पर फैलाए खड़ी थी। कीर्तन में जाने पर रानी जी अधिकतर बड़ी रात बीते लौटती थीं। उनका खाना चांदी के थाल में ढककर नौकर रख गया और शोभा से बोला, बीबी जी, सरकार का खाना कमरे में रख दिया है, आप यहीं खाएंगी? मैं नहीं खाऊंगी बहादुर, शोभा ने कहा, मुझे भूख नहीं है, तुम सब लोग खा लो, सरकार आएंगी तो मैं उन्हें खाना गर्म करके खिला दूंगी। बहादुर के जाने पर शोभा ने अलमारी बंद कर दी, फिर अपने कमरे में जाकर कपड़े बदलकर ड्रेसिंग गाउन डालकर वो कमरे में चली गई। ये कमरा उसे अत्यंत प्रिय था। नीली बत्ती के सौम्य प्रकाश में लाल भारी मखमली पर्दे, बहुमूल्य चित्र, भारी कुर्सियाँ और चमचमाते शीशे झकझका रहे थे। शोभा ने अधपड़ी पुस्तक वार एंड पीस उठा ली, किंतु पृष्ठ खोलते ही प्रिंस आंद्रे के स्थान पर उसे सतीश की ही उदास आकृति दिखने लगी। ऊब कर उसने वो भारी पुस्तक सोफे पर रख दी और गुदगुदे चीनी कुशन को सिरहाने रखकर क्लांत आंखें मूंद लीं। कहीं शांति नहीं है उसके लिए। दीदी अभी जग रही हैं सरकार। शिवी का आश्चर्यपूर्ण कंठ स्वर सुनकर शोभा हड़बड़ा कर उठ बैठी। रानी जी सिर तक शॉल ओढ़े मुस्कुराती खड़ी थी। क्यों जागता रहा मिस जोशी? मृद स्वर में वो बोली। शोभा ने उनका बैग थाम लिया और बोली, अभी दस ही तो बजा है, थक गई थी, इसी से जरा आंखें लग गई थी। रानी जी का कोट उतार कर उसने हैंगर में टांग दिया और फुर्ती से उनके बदलने के कपड़े ले आई। कहीं भी उनकी सेवा में कोई त्रुटि न रहे, इसका वो विशेष ध्यान रखती थी। फूल सी शैया पर रानी जी कपड़े बदल कर बैठ गईं। शिवकली चांदी के गिलास में पानी ले आई। शोभा हीटर में चांदी की कटोरियों में सब्जी गर्म करके देती जा रही थी। एक दो ही पूड़ियाँ खाकर रानी जी बोली, बस अब रहने दो मिस जोशी, आज भूख नहीं है। वाह, दो ही पूड़ियाँ तो खाई हैं आपने, एक कचौड़ी तो ले लीजिए। अनुनय के स्वर में कहकर शोभा ने खस्ता कचौड़ी गर्म कर उनकी थाली में डाल दी। स्नेहमयी दृष्टि से शोभा की ओर निहार कर रानी जी स्निग्ध कंठ से बोली, तुम कभी चला जाएगा बा तो कौन मुझे ऐसे प्रेम से खिलाएगा? शोभा को सहसा वृद्ध जनार्दन का ऐसा ही परिचित कंठ स्वर स्मरण हो आया। बेटी, तू क्या सदा यहीं बैठी रहेगी? तू भी एक दिन चली जाएगी इस बूढ़े बाप को छोड़कर।
थाली का बचा खाना ढककर शोभा ने रानी जी को दवा पिला दी और बत्ती बुझाकर अपने कमरे में चली गई। शिवी उसके जाने तक सो गई थी। शोभा कुछ देर तक पुस्तक पढ़ने का निष्फल प्रयत्न करती रही, फिर न जाने कब उसे नींद आ गई। दूसरे दिन वो नहा धोकर रानी जी का पूजा का सामान ठीक करने जा रही थी कि हाँफती हुई शिवी से पुकारती आई, दीदी आओ, तुम्हारा फ़ोन आया है। शोभा ने हाथ की फूल की डालियाँ नीचे रख दी और शिवकली के पीछे गोल कमरे तक आई। टेलीफोन उठाया। हेलो, उसने कहा। हेलो, मैं हूँ मंजरी। शोभा, तुम जल्दी नीचे चली तो आओ, रानी जी से पूछकर अभी आ जाओ। व्यग्र कंठ से मंजरी बोली। ओफ, आखिर बात क्या है? कल ही तो तुमसे मिली थी मंजी, इस बीच ऐसी कौन सी बात हो गई? मंजरी का स्वर जितना ही व्याकुल था, शोभा का उतना ही संयत और उत्सुकता रहित। मैं फ़ोन में कह नहीं सकती, बस इतना ही समझ लो कि यदि तुम अभी नीचे नहीं आओगी तो हम सबसे बिना मिले ही विदा दे देना। विदा? कैसी पहेली बुझा रही हो? सात समुद्र पार की विदा, हम सब जा रहे हैं शोभा। उदास कंठ स्वर टेलीफोन में ही स्पष्ट गूंज उठा। शोभा क्षण भर चुप रही, जैसे अचानक वो कुछ समझ नहीं पा रही थी। फिर उसी संयत स्वर में वो बोली, अच्छा मैं अभी एक घंटे में आ रही हूँ। सुनते ही उधर मंजरी ने रिसीवर रख दिया। रानी जी के पूजन का सामान लेकर शोभा पूजन गृह में पहुंची। छोटे से धूप चंदन से सुवासित कमरे में पूर्ण शांति थी। रानी जी अभी नहा रही थीं। संगमरमर की स्वच्छ चौकी पर बाल गोपाल की सुवर्ण जटित मूर्ति चमचमा रही थी। शोभा ने चंदन घिसकर चांदी की कटोरी में रख दिया। फूलों की डालियां यथास्थान संजोकर रख दी। अंगूठा चूसते बाल गोपाल की दिव्य मूर्ति उसकी ओर देखकर मुस्कुरा रही थी। भगवान की अलौकिक उपस्थिति में उसकी रात भर की चिंता क्षण भर में आलोप सी हो गई। मंजरी कहाँ जा रही है, क्यों जा रही है, वो सब भूल सी गई और एकाग्र चित्त से भगवान की पूजन सामग्री संजो संजो कर रखने लगी। रानी जी की खड़ाओं की खटखट ध्वनि निकट आती गई और वे हाथ में रुद्राक्ष की माला लेकर कमरे में प्रविष्ट हुई। शोभा ने उनके बैठने का कुशासन झटक कर बिछा दिया। रानी जी पूजा में बैठने पर तीन घंटे तक पूजन करती थीं। ये सोचते ही शोभा मंजरी से एक घंटे में अपने आने का वायदा स्मरण कर उठी। सरकार, वो मृदु स्वर में कहकर रुक गई। क्या बा? रानी जी ने हिचकिचाती शोभा की ओर देखा। मेरी बहन का फ़ोन आया है, वो शायद कल ही जा रही है। मैं उससे मिलने जाना चाहती थी, शीघ्र ही लौट आऊँगी। ये भला पूछने की बात है, ज़रूर जाओ, अगर वो कल जा रही है। You want to spend a day with her, do so with pleasure. अर्थात तुम आज वहीं रहना चाहती हो तो आनंद से रह सकती हो। जी थैंक्स, कहकर शोभा चली आई। उसके भीगे बाल अभी सूखे भी नहीं थे। उन्हीं पर कंघी फेर कर उसने साड़ी बदल ली। चप्पल पहनकर वो बाहर निकल ही रही थी कि शिवी दौड़ती आ गई। ए दीदी, सुबह सुबह बिना चाय पिए कहाँ जा रहा है, चलो चाय लग गया।
शोभा जानती थी शिवकली से तर्क करना वृथा है, इसी से वो चुपचाप खाने के कमरे में चली गई। ताजे भुने टोस्ट पर मोटी मक्खन की तह लगी थी। उबला अंडा नित्य की भांति प्लेट पर रखा था। गाढ़ी क्रीम डली कॉफ़ी का गर्म प्याला उसकी ओर खिसका कर शिवी बोली, लो पियो दीदी, भूखा कहाँ भाग रहा था इतनी जल्दी? सरकार अगर जानता कि आप बिना कुछ खाए चला गया तो साला शिवी मरता। शोभा ने हंसकर टोस्ट उठाया, बोली, शिवी तेरा वश चले तो मुझे खिला खिला कर मार डालती। ओ my dear, I love you, कहकर शिवी ने चपटे मुंह को कान तक फैला दिया। मुंह पोंछकर शोभा उठ गई और बोली, शिवी शायद आज मैं न लौटूं, तू मेरा सब काम देख लेना, मेरी बहन जा रही है, उसी से मिलने जा रही हूँ। ओ माई गॉड, कहकर अपने दोनों छोटे छोटे जापानी पंखे से हाथ आश्चर्य से फैलाकर उसने अपनी छाती पर रख लिए। ये उसकी प्रिय मुद्रा थी। शोभा जब होटल पहुंची तो मंजरी अपना सारा बकस खोले कमरे में बाजार सा लगाए बैठी थी। घुटनों तक पैंट उठाए अविनाश अखबार पढ़ रहा था। चलो मार्बल आ गई, कहकर मंजरी प्रसन्नता से उछलकर उठ खड़ी हुई, पर दूसरे क्षण उसका उत्फुल्ल मुखमंडल उदास हो गया। क्यों इतनी जल्दी जाने का प्रोग्राम कैसे बना लिया? शोभा ने हाथ का बटुआ बिस्तर पर डाल दिया और मंजरी के पास मोढ़ा खींचकर बैठ गई। तेरे जाने के बाद ही कल भैया का फ़ोन आया कि मैं और अविनाश अविलंब राजभवन चले आएँ। भागते पढ़ते वहाँ गए तो भैया ने बताया कि तिवारी जी बहुत दिनों से अविनाश को विदेश में छात्रवृत्ति दिलाने की चेष्टा कर रहे थे। वो रॉकफेलर छात्रवृत्ति इन्हें मिल गई है। हम दोनों को शीघ्र ही फ्लाई करना है। आज ही ट्रेन पकड़कर दिल्ली पहुंचना है। पहले तो ये हजरत अड़ गए, बोले मैं किसी का दान नहीं लूँगा, पर रात भर भैया ने समझाया तब कहीं माने। मेरा भी मन अम्मा को अकेली छोड़कर जाने को नहीं कर रहा है, पर कर्तव्य से कभी स्नेह की डोर भी कट जाती है शोभा। अविनाश अब तक चुप था, हंसकर बोला, मार्बल मैंने भी मित्र का अनुसरण किया, राजदूत महोदय की जय हो। क्यों, क्या कहती हो? जूलियस सीजर पढ़ा है ना? What a fall it was, अर्थात कैसा पतन हुआ था उसका। व्यंग से उसका स्वर इतना तीखा हो उठा कि शोभा ने सहम कर मुंह फेर लिया। और सतीश भी तो कल जा रहा है, उसे काबुल में राजदूत के महिमामय कार्यालय में एक नवीन नियुक्ति का कार्यभार वहन करना है। ये समाचार तो दिया ही नहीं मंजरी तुमने। आप चुप रहिए, मंजरी का स्वर कठोर तीर की भांति पलटा। चुप तो खैर होना ही पड़ेगा, पर ये जो बाजार फैलाया है भगवान के लिए इसे तो समेटो। डेढ़ बज गया है, तीन बजे बस स्टैंड पर तिवारी जी आ जाएंगे, इसका भी ज्ञान है या नहीं? खींच कर कपड़ों को खींच खांच मंजरी ने बेरहमी से बक्सों में ठूंस दिया। शोभा हाथ पर हाथ धरे बेबस सी बैठी थी। मंजरी, अविनाश, सतीश सब चले जाएंगे, ये सत्य वो किसी भी भांति ग्रहण नहीं कर पा रही थी।
कमरे में बिखरे सामान को किसी भांति सूटकेस में भरकर हाफती मंजरी शोभा के पास बैठ गई। उसके दोनों हाथ पकड़कर वो कांपते गले से बोली, शोभा, जाते समय एक भीख तुमसे मांगती हूँ। कभी समय मिले तो छुट्टी लेकर तो अम्मा से मिल लेना। उनका जीवन अब कच्चे धागे में झूल रहा है। तुम्हारे प्रति अपने कठोर व्यवहार से वे स्वयं क्षुब्ध होकर आत्मग्लानि से पीड़ित हैं। एक बार उनसे मिलना मार्बल, मिलोगी ना? चेष्टा करूंगी, शोभा ने उसकी ओर बिना देखे ही उत्तर दिया। मंजरी, चलो कार आ गई है, अविनाश ने कहा। शोभा बस स्टैंड तक तो चलोगी ना? उसने पूछा। मेरा अंत तो देख लो। फिर व्यंग्य के स्वर में हंसकर अविनाश बोला। मार्ग भर शोभा का हाथ मंजरी कसकर पकड़े रही, पर दोनों में से एक भी कुछ बोल नहीं पाई। बस स्टैंड पर खड़ी भीड़ और झंडा फहराती कार को देखकर पहली बार शोभा को लगा कि उसका शेष अवलंब भी उसे अकेली छोड़कर सुदूर प्रवास को जा रहे हैं। तिवारी जी पुत्री जमाता सहित स्टेशन पर खड़े थे। उनकी घनी मूछें और भी घनी और भयावनी होकर हवा में फहरा रही थीं। खद्दर की बादामी शेरवानी से उनका तेजों में बादामी चेहरा घुल मिल सा गया था। उनके साथ की स्वाभाविक भीड़ से नैनीताल का छोटा सा बस स्टेशन भरा था। काले काले कपड़ों में लिपटे पहाड़ की दरिद्रता के प्रतीक दीन डोटियाल कंधे पर रस्सियां लटकाए मुंह फाड़े इनको देख रहे थे। शोभा को मंजरी के साथ उतरते देख तिवारी जी का मुंह क्षण भर को भारी हो गया। शोभा ने उनका अभिवादन किया और मंजरी के पास खड़ी हो गई। तिवारी जी अभी अविनाश से धीमे स्वर में बात कर रहे थे कि किसी का तीखा कंठ स्वर हवा में तैरकर स्पष्ट सुन पड़ा। राजदूत हैं यार, ऑनरेबल एम्बेसडर, उनकी पुत्री के नंदोई को विलायत भेज रहे हैं उच्च शिक्षा के लिए। काश कि तुम मेरे लिए होते, क्यों ऐसा ही कुछ कहा है ना गालिब ने? तिवारी जी ने क्रोध से ऐसी दृष्टि से चारों ओर देखा जैसे संभवतः परशुराम जी ने लक्ष्मण के तरुण कंठ से निकली व्यंग्योक्ति को सुनकर राजाओं की भीड़ पर दृष्टिपात किया होगा। दूसरे क्षण सुने को अनसुना कर वे मंजरी की बाहें स्नेह से थाम कर बोले, अब देर मत करो बेटी, समय हो गया है। मंजरी ने झुककर तिवारी जी के चरण स्पर्श किए। भाई और भाभी से विदा लेकर वो शोभा से लिपट गई। उसकी आंखों से बहते हुए आंसुओं को उस भीड़ का भी संकोच नहीं रहा। शोभा भी बड़ी चेष्टा से अपनी रुलाई रोक रही थी। तिवारी जी की क्रूर दृष्टि उसे घूर रही थी। मंजरी आंखें पोंछकर कार में बैठ गई। तिवारी जी ने देखा शोभा सीधी रेखा सी सतर खड़ी थी। उसकी आंखों में आंसू की एक बूंद भी नहीं थी, किंतु उसके हृदय में जो अथाह दुख का सागर उमड़ रहा था वो राजनीतिज्ञ की पैनी दृष्टि भी नहीं देख पाई। धीरे धीरे पेट्रोल का धुआं छोड़ती कार चली गई। तिवारी जी, सविता और सतीश भीड़ के साथ ही साथ मुड़ गए। शोभा कुलियों की भीड़ और पेट्रोल के धुएं से घिरी अकेली खड़ी रह गई। नीलम जल से लबालब भरा ताल हिलोरे ले रहा था। एक हाथ से ताल के चारों ओर लगी रेलिंग पकड़कर शोभा निश्चल खड़ी थी। स्फटिक के श्वेत मुंह पर विषाद की घनी छाया थी। सुंदर होंठ निश्चलता से बंद थे। गहरी आंखों की भव्य स्थिरता में अकल्प्य वेदना थी।
नमस्कार, कहिए आज यहाँ अकेली कैसी खड़ी हैं? रामी का उच्छ्वासित कंठस्वर सुनकर वो जैसे किसी दूसरी ही दुनिया में लौट आई। विषादपूर्ण मुख पर सरल मुस्कान छा गई। मेरी एक मित्र जा रही थी, उसे ही छोड़ने आई थी। चलिए ना हमारे यहाँ, दीदी बड़ी प्रसन्न होंगी। रामी ने उत्साहपूर्ण स्वर में आमंत्रित किया। शोभा ने सिर उठाकर उसकी ओर देखा। उसका मैल से पीला कॉलर कोट से बाहर झांक रहा था। मुख पर दिन भर के ऑफिस कार्य की गहन क्लांति थी, किंतु शोभा को अचानक देखकर उसकी प्रसन्नता उदासीनता पर विजय सी पाकर फूट पड़ रही थी। दुर्बल क्षीण शरीर, गहरे गड्ढे में धसी आंखें, किंतु उनमें सहानुभूति और स्नेह की झलक से शोभा का हृदय अकारण करुणा से भर गया। नहीं, फिर कभी आऊंगी मामी से मिलने, वो मृदु स्वर में बोली। चलिए मल्ली ताल तक रिक्शा कर लें। गिर शिखर चूम कर सूर्य अस्त प्राय था। ताल की ठंडी हवा से किनारे पर लगे विलो वृक्ष झूम रहे थे। रामी ने अपने चिकने बालों पर हाथ फेर कर गौरवपूर्ण स्वर में पुकारा, ए रिक्शा! रिक्शा के आते ही वो शोभा के पार्श्व में बैठ गया। क्षण भर के संसर्ग ने उसके प्राणों में अनोखी पुलक भर दी, किंतु शोभा को जो एक अमानुषी गांधीर्य लक्ष्मण रेखा की तरह घेर लेता था, उसे लांघ कर कुछ कहने में रामी सर्वदा अपने को असमर्थ पाता था। रिक्शा मल्ली ताल आकर रुक गया। शोभा उतरकर बोली, नमस्ते, अब मैं तो चलूँगी, अंधेरा हो गया है। मैं आपको ऊपर तक छोड़ रहा हूँ? रामी सूखे मुंह से बोला। नहीं नहीं, मैं तो अकेले ही ऊपर जाने की अभ्यस्त हूँ। रामी के तीन चार मनचले मित्र उसे एक सुंदरी बाला से बातें करते देख वहीं पर आ गए और बड़े अधिकार से उसके कंधे को थपथपाते शोभा की ओर घूर घूर देखते हुए बोले, कहो डियर रामी, क्या रस घोल रहे हो? शोभा उस अनिष्ट भीड़ से अच्छा चलती हूँ कहकर वेग से निकल आई। वो द्रुत पगों से निकल तो आई, किंतु निर्जन पथ में धूर्त करमचंद का भय उसे सहमाने लगा। फ्लैट में बत्तियां जगमगा रही थीं। चाट की दुकानों पर भीड़ जुटी थी। बैंड का स्वर मध्यम पड़ गया था। एक पेड़ के नीचे खड़ी होकर वो सोचने लगी कि डांडी कर ले या पैदल ही चली जाए। इस समय तो पथ इतना जनहीन नहीं है। सोचकर वो साहस कर पैदल ही चल दी। मेट्रोपोल की बत्तियां देखकर उसका हृदय मंजरी की स्मृति से विह्वल हो गया। अब वो न जाने कब उससे मिलेगी। और सतीश, वो कल काबुल चला जाएगा। धीरे धीरे उसके लिए वो एक विस्मृति मात्र रह जाएगी। सूर्यास्त के पश्चात हठात नैनीताल की तीखी हवा बंद हो चली थी। रात शांत और ताजी लग रही थी। देवदार के वृक्षों को चीर कर द्योत चंद्रिका खिलाई। शोभा सुनकर वो चौंक कर ठिठक गई। आगे बढ़कर सतीश ने उसके भय से सफ़ेद चेहरे पर दृष्टि डालकर हंसकर कहा, डर गई क्या?
फ्लैट के तैरते प्रकाश में शोभा सतीश को देखकर अवाक रह गई। यहाँ कैसे? चलो तुमसे आज बहुत कुछ कहना है। हंसकर सतीश ने उसका हाथ पकड़ लिया। वो यंत्र चालित पुतली सी उसके साथ चलने लगी। पगडंडी सक्रिय होकर क्षीण रेखा सी पेड़ों की छाया में मिल गई। देवदार के वृक्ष दैत्य से एक दूसरे से लिपट कर खड़े थे। बीच बीच में जुगनू का प्रकाश चमक रहा था। शोभा ने हाथ नहीं छुड़ाया। ये भी नहीं पूछा कि वो उसे कहाँ लिए जा रहा है। वो चुपचाप ऐसे चलने लगी जैसे उसका निजत्व शेष हो गया है। वो रिक्ता है। चढ़ाई पर चढ़ने से वो हाँफने लगी। ललाट पर श्वेत की बूंदें झलक आईं। पगडंडी उन्हें अयार पाटा की अंधकारपूर्ण सड़क पर पहुंचाकर ठिठक कर रह गई। दोनों निरुद्देश्य पथ के यात्री सहम कर खड़े हो गए। सड़क की बत्ती के धुंधले प्रकाश में सतीश ने देखा, क्लांत उदास शोभा का मुखमंडल एक दैवी तेज से देदीप्यमान था। सहसा उसे अपने निर्वीर्य मानवता खोखली प्रतीत हुई। वो अधम दुर्बल हृदय अपने को एक धोखा देने वाला तुच्छ मानव मात्र था। किंतु त्याग की उस देवी से जिसके जीवन मार्ग को कंटकों से भरकर छोड़े जा रहा है, वो किस मुंह से क्षमा मांगे? पर वो इसी उद्देश्य से आया था। अपनी अडिग भव्य दृष्टि को उठाकर शोभा ने ही निस्तब्धता भंग की। आपको मुझसे कुछ कहना है ना? मुझे देर हो रही है। अभी तक वो चेतना विवेक खो बैठी थी, अब उसका ज्ञान लौटा। वो कितनी पागल है। इतनी दूर, इतनी रात गए वो सतीश के साथ चली आई है, कोई देख ले तो। छी छी। साथ ही दूर से आते किसी पुरुष और स्त्री के कंठ स्वर को सुनकर वो चौंक कर पलटने लगी। सतीश ने शीघ्रता से लपक कर उसे हाथ पकड़कर पास ही के पेड़ों के झुरमुट में खींच लिया और फुसफुसा कर कहा, छिप जाओ, सविता आ रही है, क्लब से लौट रही होगी। पेड़ों का झुरमुट इतना घना और अंधकार में लिपटा था कि सड़क पर चलते राही को उन्हें देखना एक प्रकार से असंभव ही था। कंठ स्वर सविता का ही था। सुनते हो, उसने कहा, मदन ये पान तुम्हें खाना ही होगा, मैंने अपने हाथ से कस्तूरी बीड़ा बनाया है। मदन ने क्या उत्तर दिया सुनाई नहीं दिया। द्योतिक चंद्रमा की किरणें क्षण भर को उसके विलासी ओष्ठ पर थिरकते स्मित पर पड़ी। चौंक कर शोभा और पीछे खिसक गई। सविता एक हाथ से साड़ी कुछ उठाकर चल रही थी। पार्श्व में चलते नवयुवक के मुंह में उसने अपने हाथ से पान का बीड़ा भर दिया। धीरे धीरे उनकी मंद पड़ती पगध्वनियाँ शून्य में मिल गईं। सविता के साथ ऊंचा गठीला तरुण था। उसके सिर पर एक खादी की टोपी तिरछी पड़ी थी। हाथ में एक सिगरेट थी। पान से भरे दोनों गाल फूले थे। मदन के विषय में शोभा मंजरी से बहुत कुछ सुन चुकी थी। वो वयस में सविता से दस वर्ष छोटा होने पर भी उसका कृपा पात्र था। दिन रात तिवारी प्रासाद में ही रहता था। सविता की निरंतर कृपा के फलस्वरूप उसे एक अच्छी सरकारी नौकरी भी उपलब्ध हो गई थी।
उसे लेकर सविता के लिए नाना प्रकार की भद्दी बातें भी उड़ चुकी थीं, किंतु नूतन प्रणय की बाढ़ में बहती सविता अपनी लज्जा, वयस, गौरव सब भूल बैठी थी। सतीश उसके लिए एक आड़ मात्र था। सविता की इसी अधमता ने उसे सतीश की दृष्टि में और भी क्षुद्र और निर्जीव बना दिया। दोनों एक दूसरे के गले में बंधे गलग्रह से परस्पर अभिशाप की निरंतर वृष्टि करते जीवन यात्रा के अभागे सहयात्री थे। शोभा, व्याकुल कंठ से सतीश ने पुकारा। उसकी पीली साड़ी के सुंदर किनारे पर चंद्रिका की रजत तरंगें थिरक रही थीं। उसके घुटने पर रखे गोल हाथ के लालित्य को देखकर सतीश उन्मत्त हो गया। रात्रि की गहन गंभीरता में उसकी अस्पष्ट मुखमुद्रा, उसके अखंड यौवन के पवित्र सौंदर्य को देखकर सतीश अपने को रोक नहीं सका। वो उसे सरलता से सुशोभित परंतु तेजोमय गौरवशाली अभेद्य दुर्ग सी लगी। इतने निकट पाकर उसे प्रणय के ज्वर ने पागल बना दिया। शोभा, क्या अभी तक तुमने मुझे क्षमा नहीं किया? अपनी तटस्थ दृष्टि उठाकर शोभा ने उसकी ओर देखा। उसके मुंह पर दयाद्र आभा छिटक गई। उसके तेज पुंज को स्पर्श करने के लिए बढ़ा सतीश का हाथ स्वयं शिथिल होकर लटक गया। मेरा आपका ऐसे मिलना तो ठीक नहीं। ये नैनीताल है, छोटी सी जगह है, इसी से लोग सदा ऐसी बातों का तिल का ताड़ बनाने को सर्वदा सजग रहते हैं। कल कहीं ये बात सविता के कान में पड़ जाए तो? चूल्हे में जाए सविता, कहकर क्रोध से सतीश ने पास पड़ी एक डाली को चरमरा कर तोड़ दिया और हाथ बढ़ाकर शोभा को खींचकर हृदय से लगा लिया। बड़ी देर तक आंखें बंद किए वो निश्चल उसके हृदय से लगी रही। सतीश के घन निश्वास से उसके केश पाश कांप रहे थे। जब उसने आंखें खोली तो उसकी आंखों में आंसू थे। उसने उन्हें पोंछने का कोई प्रयत्न नहीं किया। न जाने कैसी अद्भुत अनुभूतियों के बीच वो क्षण भर को ज्ञान शून्य होकर शिथिल पड़ी रही। फिर सहसा उसके घर मोहांधकार में विद्युत सी चमकी। उसकी बुद्धि सचेत हो उठी। अपने को सतीश के बाहुपाश से विलग कर वो लड़खड़ाती उठ खड़ी हुई। घास के तिनके उसके बालों पर चमक रहे थे। उसके भव्य ललाट पर पसीना बूंद बूंद बनकर स्पष्ट चमक रहा था। सतीश उसे ऐसी दृष्टि से देख रहा था जैसे भक्त अपने देवता की मूर्ति को देखता है। शोभा की वो तेजों में मंजुल मूर्ति उसके लिए सर्वथा नवीन थी। वो उठ खड़ा हुआ। हृदय में क्षण भर को आई वासना उसे स्वयं धिक्कार उठी। चलो तुम्हें घर पहुंचा दूं, स्वाभाविक स्वर में उसने कहा और उसका हाथ थाम लिया। एकाएक उसका हृदय उद्वेग रहित और निश्चिंत हो गया था। शोभा की अश्रुपूर्ण पवित्र आंखों का संदेश उसमें दृढ़ता का संचार कर गया। निःशब्द दोनों सरल भोले बालकों की भांति एक दूसरे का हाथ थामे स्टीलिन तक पहुंच गए।
निर्जन सड़क की बत्ती कोहरे के अस्पष्ट प्रकाश में जली सी कांप रही थी। लंबे सनोवर पर चढ़कर चांद घनघोर कोहरे के बादलों से घिरने लगा था। तुम्हें पता है मैं कल जा रहा हूँ मार्बल, इसके बाद कभी तुम्हें देख भी सकूँगा संदेह है। मुझे दो वर्षों के लिए काबुल राजदूत के स्टाफ में भेजा जा रहा है, जिससे सविता स्वच्छंद मित्र मंडली में विचरण कर सके। काबुल जाने के लिए उसका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, फिर वो निकट भविष्य में मेरी संतान की माता बनने वाली है। घृणा और व्यंग भरी करुण मुस्कान उसके चेहरे पर छा गई। कभी मेरी इच्छा होती है उसका गला घोंटकर ताल में फेंक दूं। इसी से मैं भागकर काबुल जा रहा हूँ। केवल तुम्हारी मंजुल मूर्ति को हृदय में लिए जा रहा हूँ शोभा, यही मेरा पाथेय होगी। आज जब तुम अचानक बालों पर से तिनके झाड़कर उठ खड़ी हुई थी, तभी मैंने तुम्हें पहचाना। शोभा के दोनों कांपते हाथों को अपने सशक्त हाथों में लेकर उसने अत्यंत श्रद्धा से अधरों से लगा लिया। उसके ओस से भीगे बालों का शोभा के हाथों पर स्पर्श हुआ। शोभा सब कुछ देख रही थी, पर उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। हृदय में वो अनुभव कर रही थी, अब सतीश को कभी नहीं देख पाएगी। उसके अधर कांपे, पैर कांपे। उसने पत्थर पर ही बैठकर अपने दोनों हाथों से मुंह ढांप लिया। हृदय की रुलाई फूट पड़ी। झुककर सतीश ने उसका अश्रुसिक्त मुख उठाकर देखा। वो उसे देवी लगी। यदि वो इतनी पवित्र, इतनी महान न होती, इस छोटी सी लड़की के सामने स्वर्गीय आभा का घेरा सा खिंच गया था। वो सामान्य लड़की नहीं थी। उसकी आंखों में अगाध गांधीर्य था। उसकी दुर्बल देहलता में बुद्ध जैसा तेज था। जब वो अपने भविष्य का ध्यान करता, सविता के स्थान पर उसे सरल बालिका शोभा ही खड़ी दिखती। वो पानी में डूब रहा है, शोभा ही उसे खींचकर बाहर लाती है। आज विदा का अंतिम क्षण भी शोभा के दिव्य चक्षुओं से प्रेरणा प्राप्त कर वो गौरवान्वित कर सका है। इसी अश्रुसिक्त मुख की स्मृति हृदय में ग्रहण कर उसे जाना होगा। झुककर उसने सुबकती शोभा का माथा चूम लिया और एक छलांग मारकर वो बाहर हो गया। अंधकार में दोनों हाथों से मुंह ढांपे से सकती शोभा पर सनोवर की पत्तियां टपकने लगीं। वो बड़ी देर तक पत्थर पर पत्थरी बनी बैठी रही। फिर उसने अंधकारपूर्ण ईस्टलिन को देखा। सब बत्तियां बुझ गई थीं। रात भर तो वो यहाँ बैठ नहीं सकती। वो उठकर धीरे धीरे भीतर गई। बहादुर शायद सिनेमा का सेकंड शो देखकर लौट रहा था। ओ दीदी जी, बड़ा देर हो गया, आइए आइए मैं द्वार खोल दूँ। शोभा दबे पैरों अपने कमरे में जाकर कटे पेड़ सी अपने बिस्तर पर लेट गई। सुबह शिवी उसके कमरे में कॉफ़ी की ट्रे रख गई। वो सोई नहीं थी, किंतु शिवी की अनर्गल प्रश्नावली के भय से उसने नींद का बहाना कर लिया। नहा धोकर वो अपने नित्य कर्म में ऐसे जुट गई जैसे रात कुछ हुआ ही नहीं। सतीश का प्रत्येक शब्द उसकी फड़कती कनपटी में बज रहा था। आज वो चला जाएगा, अब वो कभी उसे देख नहीं पाएगी। यही प्रश्न उसको विचलित कर रहे थे। रानी जी की तबीयत ठीक नहीं थी, इसी से वो कमरे में ही में लेटी थी। बड़ी देर तक शोभा उनके पास बैठी रही। मंजरी के जाने का समाचार पूछकर रानी जी पुनः पुस्तक पढ़ने में लग गईं। उस रात भी शोभा बिल्कुल नहीं सो पाई।
आज सतीश दिल्ली से प्रस्थान करेगा। दिन भर वो किसी कार्य में मन नहीं लगा सकी। रात को नौ बजे सब कामों से निपट कर वो गोल कमरे में गई। रेडियो से समाचार आ रहे थे। हमें खेद है कि आज एक वायुयान दुर्घटना में काबुल जाते समय राजदूत श्री तिवारी जी के जमाता बुरी तरह आहत हो गए। वायुयान के सब अन्य यात्री, वो और कुछ सुन नहीं पाई। खड़खड़ के बीच फिर स्पष्ट सुन पड़ा, तिवारी जी के जमाता को, जो कि स्वयं ख्याति प्राप्त सर्जन हैं, दिल्ली के अस्पताल में ले जाया गया है। शोभा उठ खड़ी हुई। दिल्ली में है, अभी जीवित हैं, वो जाएगी, अभी जाएगी। दौड़कर वो रानी जी के कमरे में गई। उनके पैरों में सिर रखकर सिसक उठी। घबरा कर रानी जी ने पुस्तक रख दी। उसे हाथ पकड़कर उठाती बार बार पूछने लगी, क्या हो गया मिस जोशी, क्या बात है बा? मैं दिल्ली जाऊंगी, अभी अभी मेरे लिए एक टैक्सी मंगवा दीजिए, जैसे भी हो, मुझे आज ही पहुंचना है। सहसा रानी जी को शोभा की दृष्टि में उन्माद सा लगा, कहीं बेचारी लड़की पागल तो नहीं हो गई है? दिल्ली, दिल्ली में इसका कोई संबंध ही नहीं है। उठकर उन्होंने द्वार बंद कर दिया और शोभा का हाथ पकड़कर अपने बिस्तर पर बिठा लिया। उसका चिबुक स्पर्श कर उन्होंने अश्रुसिक्त मुख ऊपर उठाया। बा, मैं तुम्हारी माँ हूँ, मुझसे कहो तुम्हें क्या दुख हो गया है? शोभा का कांपता कंठ स्थिर हो गया। रानी जी से वो आरंभ से अंत तक अपना दुर्भाग्य कह गई। दूसरे दिन प्रातःकाल ही रानी जी स्वयं शोभा को लेकर दिल्ली गईं। दिल्ली में राजदूत के जमाता के आहत होने का समाचार बिजली की भांति फैल गया। रानी जी को एक भय हुआ, ये सरल बालिका उस अस्पताल में प्रवेश कैसे पा सकेगी? किसी भांति उसे लेकर वे अस्पताल पहुंची। उनके रौबीले व्यक्तित्व से प्रभावित होकर किसी को उन्हें रोकने का साहस नहीं हुआ। आप क्या उनकी पत्नी हैं? नवयुवक डॉक्टर ने शोभा से पूछा। लजाकर शोभा लाल हो गई। जी नहीं, रानी जी बोली, मैं उनकी मित्र हूँ, ये मेरी पुत्री है। क्या हम उन्हें देख सकती हैं? Please doctor. सुनिए, वो बोला, उनसे मिलना अब निरर्थक है। यदि आप उनकी मित्र हैं तो राय दूंगा और भी न मिलिए। जिस व्यक्ति को आपने कल तक हष्ट पुष्ट देखा है वो आज मांस का लोथड़ा मात्र है। शोभा ने गिरने से बचने को रानी जी की बाँह थाम ली। इतने ही में सतीश के कमरे का द्वार खुला और तिवारी जी बाहर निकले। उनके मुंह पर अवसाद की रेखा थी। वे सिर झुकाए चले गए। सुबह से शोभा ने चाय तक नहीं पी थी। उसकी पलकें सूज सूज कर भारी हो रही थीं। आने जाने वाले उसे बड़ी सहानुभूतिपूर्ण दृष्टि से देख रहे थे। वो नवयुवक डॉक्टर फिर वहां से होकर निकला। सुनिए, शोभा दृढ़ स्वर में उसका मार्ग रोककर खड़ी हो गई। मुझे एक बार भीतर जाने देंगे क्या? आश्चर्य से उसके उदास मुंह को देखकर वो डॉक्टर बोला, आप अभी यहीं हैं, चलिए, किंतु चुपचाप। वो धड़कते हृदय से उसके पीछे पीछे चली। आइडोफार्म की महक से कमरा भरा था। सतीश निःशब्द बिस्तर पर लेटा था। वही मुख, वही आंखें, घुंघराले बाल। कितना झूठा था डॉक्टर। वही सतीश तो लेटा है। कंठ की रुलाई फूट कर बाहर आना चाहती थी। वो ऐसी मुग्ध दृष्टि से देखती रही कि डॉक्टर ने बाँह पकड़कर बाहर चलने का संकेत किया।
वो बाहर आई तो डॉक्टर से बोली, चोट कहाँ है? दोनों पैर एकदम हाथ से ख़त्म का संकेत करो बोला। भय है गैंग्रीन का, दोनों पैर घुटने के नीचे बुरी तरह कुचल गए हैं। जहाँ तक होगा उन्हें बचाने का प्रयत्न कर रहे हैं, पर देखिए, कहकर वो बाहर चला गया। रानी जी ने अपना कला कौशलमय शॉल शोभा के सिर पर डाल दिया और निर्जीव गुड़िया की भांति यत्न से शोभा को लपेट कर बोली, चलो बा, रात भर यहाँ नहीं रह सकती, कार बाहर खड़ी है, सुबह फिर आएंगे। धैर्य रखो बेटी, चलो, कहकर उन्होंने शोभा का हाथ थाम लिया। वे शोभा को लेकर कार में बैठी रही थीं कि बड़ी तेज़ी से एक और कार आकर पोर्टिको में आ लगी। उसमें से अस्त व्यस्त वेश में मंजरी उतरी और उसके पीछे एक हाथ में टी डब्ल्यू ए का बैग लिए अविनाश। मंजरी ने शोभा को देखा और दौड़कर उससे लिपट गई। कैसे हैं भैया? मार्बल, सच बता कहाँ हैं, होश में हैं? काले शॉल में ढके उस पीले कमनीय मुख को देखकर अविनाश को कुछ भी समझना बाकी न रहा। सतीश की अवस्था अच्छी नहीं है। शोभा चलो, कहकर मंजरी उसे खींचने लगी। रानी जी को अपराधिनी की सी दृष्टि से देखकर शोभा बोली, सरकार आप होटल चली जाइए, मैं मंजरी के साथ रह लूँगी, आप कहाँ तक रुकी रहेंगी? अपना ध्यान रखना बेटी, कहकर वे कार में बैठ गई और फिर बोली, किसी वस्तु की ज़रूरत हो तो मैं अशोक होटल में सात नंबर में हूँ, फ़ोन कर देना। शोभा का हाथ पकड़कर मंजरी उसे घसीटती भीतर ले चली। अटक अटक कर शोभा ने उसे सब बताया। मार्ग में सतीश के आहत होने का समाचार पाकर मंजरी और अविनाश उल्टे पांव भागे आए थे। अविनाश उसी नवयुवक डॉक्टर से बातें कर रहा था, साथ ही चिंता की घनी रेखाओं के जाल से उसका मुंह उदास हो गया। डॉक्टर तीनों को दबे पैरों फिर रोगी कमरे में ले गया। निश्चेष्ट सतीश को देखकर मंजरी अपने को रोक नहीं सकी। एक लंबी सिसकी से निःशब्द कमरा सहम उठा। अविनाश उसे बाहर ले आया। मंद बत्ती के प्रकाश में अकेली खड़ी शोभा फिर उसे प्रिय मुख को निहार उठी। एक अज्ञात मोह से उसके प्राण सिहर उठे। जी में आया कि दौड़ कर वो माया अपनी गोदी में धर ले। इसी से दूर भागा जा रहा हूँ शोभा, तुम्हारी मंजिल मूर्ति मेरा पाथेय होगी, उसने कहा था। अब वो कहाँ भागा जा रहा है? कितनी दूर? काबुल से भी दूर। पल पल क्षण क्षण वो उससे हटता जा रहा है। काश वो बढ़कर उसका कुचला हुआ घुटना चूम सकती। एक बार वो होश में आकर उसे देख लेता। डॉक्टर मंजरी, अविनाश सब उसे छोड़कर चले गए थे। कितनी शांति। वो सतीश के साथ अकेली है, पर सतीश के पलकें भी नहीं हिलते। वो जैसे लेटा था वैसे ही लेटा है, निश्चेष्ट, निस्पंद। पैरों के नीचे एक ऐसी भयंकर पीड़ा है जैसे कोई आरी चला रहा था। खड़ खड़ धड़ धड़। आग की लपटें, चालक की गंभीर उदास स्वर में चेतावनी, यात्रियों की चीत्कार, दवा की दुर्गंध, पीड़ा, असह्य पीड़ा और प्यास।
पत्थर पर बैठी शोभा का पवित्र माता मरियम का सा कमनीय सलोना मुखड़ा, सुबकती शोभा, पूजा के नैवेद्य का थाल लिए लाल साड़ी में खड़ी शोभा, अयार पाटा के घने जंगल में उसके हृदय से लगी भयभीत हरिणी सी सरला शोभा। ये क्या शोभा ही तो खड़ी है, काला शॉल ओढ़े पवित्र नन जैसी मंजु मनमोहिनी मूर्ति। आंखों को झपका झपका कर वो स्वप्न को जितना ही भुला रहा था, वो मूर्ति उतनी ही निकट आती जा रही है। शोभा, क्षीण स्वर में वो बोला। घुटने टेक कर वो बैठ गई और सतीश की छाती में माथा रखकर सुबक उठी। ठीक इसी समय पर डॉक्टर द्वार पर यमदूत सा खड़ा हो गया। ये क्या हो रहा है? Really this is too much. सचमुच ये तो ज़्यादती है, जरा बाहर जाइए। लज्जित और भीरु पगों से वो बाहर निकल गई। मंजरी और अविनाश बाहर बैठे थे। होश में आए भैया? मंजरी ने पूछा। सिर हिलाकर हाँ कहकर शोभा उसी के पास बैठ गई। डॉक्टर बाहर आकर बोला, देखिए रोगी को अब अधिक उत्तेजित नहीं होने दूंगा। आप लोग यदि एक दो दिन उन्हें आराम ही करने दें तो बड़ी कृपा होगी। डॉक्टर मिश्रा यदि जान जाएंगे कि मैंने संबंधियों को भीतर जाने दिया तो I will lose my job. आप बुरा मत मानिएगा, किंतु मैं राय दूंगा कि आप सब कृपा कर दो दिन तक रोगी को देखने का अनुरोध न करें। अविनाश, मंजरी और शोभा उठ खड़े हुए। न जाने क्या सोचकर डॉक्टर फिर मुड़ा। सुनिए, पास ही मेरा क्वार्टर है, मैं यहीं हाउस सर्जन हूँ, मेरे पास एक कमरा है, आप चाहें तो वहीं साथ रह सकते हैं। अब तो रात बहुत हो गई है, वहीं चलिए। मेहंदी की झाड़ियों से घिरा लाल ईंट का बना छोटा सा बंगला था। एक स्वच्छ कमरे में तखत और पलंग बिछा था, एक सोफा भी पड़ा था। वहाँ से सतीश के कमरे की बत्ती दिख रही थी। थक कर तीनों चूर हो रहे थे। डॉक्टर उन्हें वहाँ पहुँचा कर तीन चार कंबल और तकिया ले आया और बोला, अब आप आराम कीजिए, मैं नौकर से कहता हूँ बाजार से पूर्णिया ले आएगा, या पहले चाय पीजिएगा। नहीं नहीं, व्यस्त स्वर में मंजरी बोली, हम लोग कुछ नहीं खाएंगे, आपकी बड़ी कृपा है जो कमरा दे दिया, रात में कहाँ भटकते। सुनिए, क्या मेरी भाभी, आई मीन मेरा मतलब है इनकी पत्नी नहीं आई? राजदूत तिवारी जी की पुत्री हैं वे। जी नहीं, तिवारी कह रहे थे उनके it is her full time, वो शीघ्र ही माँ बनने वाली है, इसी से उन्हें सूचना नहीं दी गई है। ये तो उन्हें पता है कि उन्हें चोट आई है, किंतु सीरियस हैं ये नहीं बताया गया। डॉक्टर चला गया। शोभा खिड़की पर ही खड़ी थी। मंजरी ने अविनाश से कहा, सुना तुमने, चोट आई है जानकर भी भाभी नहीं आई। बेचारे मदन को कौन देखता। सुनिए, क्या पिताजी को तार दिया होगा किसी ने? आप ही ट्रंकॉल कर दीजिए ना। वृद्ध जर्जर पिता और पंगु माता क्या यह भयंकर समाचार सह सकेंगे? मंजरी घुटनों में सिर डालकर सिसकने लगी। सुदीर्घ दग्ध रात्रि का अंत हुआ। दूर कहीं मुर्गे ने बांग दी। सोफे से सिर टिकाकर बैठा अविनाश, दीवार से लगी मंजरी और खिड़की पर खड़ी शोभा, तीनों ने उषा की आगमनी सुनी। शोभा मंजरी के पास आकर बैठ गई। रात भर दोनों एक दूसरे से नहीं बोली थीं। दोनों के हृदय में एक सा घाव था और दोनों उसे बचा बचा कर ऐसे चल रही थीं जिससे कि एक दूसरे को ठेस न लग जाए।
द्वार थोड़ा सा खुला। चलिए, डॉक्टर का स्वर स्वयं मृत्यु का स्वर था। क्या सब समाप्त हो गया? चीख कर अविनाश ने पूछा। प्रायः, जल्दी कीजिए, डॉक्टर ने कहा। तीनों के पैर कांपे, हृदय धड़के, किंतु आशा जीवित रही। वैसा ही निश्चेष्ट, निश्चेतना लुप्त हो चुकी थी। तीनों प्रिय व्यक्ति खड़े थे, किंतु मृत्यु उन्हें दोनों हाथों से हटाकर आगे बढ़ गई। सिर से पैर तक वो परिचित अंतिम ऐठन, ठंडा पसीना। मृत्यु भयावनी होती है, किंतु अस्पताल में और भी अधिक भयावनी। लाल कंबल, दवा की दुर्गंध, सफ़ेद कपड़े में लिपटी मृत्यु की प्रहरी सी घूमती नर्सें। भैया भैया कहकर मंजरी मूर्छित होकर उसके पैरों पर गिर पड़ी। डॉक्टर ने बढ़कर मुंह ढक दिया और अविनाश से बोला, सब शेष है, इन्हें बाहर ले जाइए। छटपटाती मंजरी को कंधे से पकड़कर अविनाश बाहर ले आया। पीछे पीछे डॉक्टर, नर्स सब बाहर चले गए। अंधेरे कोने में खड़ी शोभा का अस्तित्व सब भूल गए। कंबल हटाकर उसने देखा, कितनी शांत स्वर्गीय मुस्कान थी। कौन कह सकता है कि शरीर ने इतनी यातना पाई है। झुककर शोभा उस ललाट तक अपना मुख ले गई। ताजे ठंडे पसीने को उसने बड़े यत्न से आंचल से पोंछ लिया। थोड़ी देर में कमरे में फिर भीड़ लग जाएगी। एकांत के ये अमूल्य क्षण चिरस्थायी नहीं रहेंगे। सोचकर वो सिहर उठी। कभी भागती ट्रेन में किसी ने उसके सुहाग के लिए दुआएं मांगी थी। उसके कानों में हजारों मधुमक्खियां सी भिनभिनाई। वो उसी हिम से शीतल ललाट पर झुकती गई, झुकती गई। मंजरी को चेत आया तो बोली, शोभा, शोभा कहाँ है? चौंक कर अविनाश भीतर भागा। बेचारी लड़की को वो अपने दुख में बिल्कुल ही भूल गया था। वो धीरे से द्वार खोलकर भीतर गया। सतीश के मृत शरीर पर अचेत शोभा को देखकर वो सहम गया। आगे बढ़कर उसने मूर्छित शोभा को धीरे से उठा लिया। मित्र का शांत मुंह मानो उससे कह रहा था, मत ले जाओ उसे, मेरे पास छोड़ दो। मुर्गे ने फिर बांग दी। रात अंगड़ाई लेकर उठ खड़ी हुई। अस्पताल की कांच लगी खिड़कियों से दिखती दिल्ली की विशाल मायापुरी विडंबना का अट्टहास कर उठी। उपन्यास समाप्त हुआ। उम्मीद है शिवानी जी का लिखा हुआ उपन्यास मायापुरी आपको पसंद आया होगा।